यहां पर और भी कुछ विशाय जिसका मैं जुरूर उल्लेक करना चाहूंगा सदन में कहां गया कि जार्खन, मॉब लिचिंग और मॉब वाइलन्स का अड़्डा बन गया है मैंने सभापती जी युवक की हत्या का दुख यहां है, सब को है, मुझे भी है और होना भी चाहिए दोशियों को कड़ी से कड़ी सजा भी मिलनी चाहिए लेकिन क्या एक जार्खन राज्य को दोशी बताते ना, यह शोभा देता है फिर तो हमें वहां भी अच्छा काम करने वाले लोग ही भी मिलेंगे जो बुरा हुआ है, बुरा करते हैं, उनको आइसोलेट करें और उनको न्याई प्रक्रिया के धाज, जो कुछ भी कर सकते करें लेकिन सबको हम कड़गरे में खड़े रहे करके राजनीती तो कर लेंगे, लेकिन स्थीतिया नहीं सुधार पाएगे और इसलिए पूरे जारखन को बद्लाम करने का हम मैंसे किसी को हक नहीं है जी, ये भी हमारे देश के नागरी के हैं, वहाँ भी सज्जनों की भरमार है जी इसलिए और अपराध होने पर उचीत रास्ता कानून और न्याई से सम्मिधान कानून और व्यवस्ताएं पूरी तरह से इसके लिए सक्षम है और उसका उपाए भी कानूनी विवस्ता है, न्याईद प्रतिया है, उसके लिए हम जितना कर सकते हैं करना चाहिए, पीछे नहीं एटना चाहिए हिंसा में दुनिया में टर्रिज्म का जो सबसे बड़ा नुक्षान किया है वो गुड टर्रिज्म और बेड टर्रिज्म ने किया है मेरा टर्रिज्म तेरा टर्रिज्म इसने किया है बैसे भी ये हिंसा की घटनाओं को भी हमने चाहे वो गटना जार्खन में होती हो चाहे वो गटना पर्शिम मंगाल में होती हो चाहे वो गटना केरल में होती हो हमारा एक ही मानदन होना चलिए तभी हिंसा को हम रोक पाएंगे तभी हिंसा करने वालों को सबग मिलेगा कि इस एक मुद्दे पर ये देश एक है सब राज़ितिक दले है सब की सोचे है अब ये देश में ऐसा चीज नहीं चलेगा और मैं मानता हूँ हम उस जिम्मेबारे को निफाए राज़ितिक स्कोर के लिए बहुत से ख्षितर है उसका हम उप्योग करें